बिल गेट्स कहते हैं कि मैंने अपनी ज़िंदगी में अगर कोई सबसे ब्रॉडेस्ट यानी विस्तार से सोचने वाला पर्सन देखा है तो वो है Charlie Munger. वही वॉरेन बफेट उन्हें कहते हैं the best thirty second mind in the world. Charlie Munger की बात कर तो सबको लगता है कि ये एक इन्वेस्टर है जिन्होंने कुछ मार्केट से पैसा कमाया, लेकिन आज मैं आपको उनकी ऐसी साइड बता दूं जिससे आपको ये पता चलेगा कि he is not just a normal investor. अगर पूरी दुनिया की हिस्ट्री के ग्रेटेस्ट इन्वेस्टर्स को निकाला जाए, दो चार जो भी है, तो उनमें Charlie Munger का नाम ज़रूर आएगा और आने वाले सालों में शायद ही इनका नाम कोई रिप्लेस भी कर पाएगा। Charlie Munger की बात करूँ तो बर्कशायर हैथावे सबको पता है, वॉरेन बफेट की कंपनी। तो वॉरेन बफेट बर्कशायर हैथावे के चेयरमैन हैं, वही Charlie Munger उस कंपनी के वाइस चेयरमैन हैं। वॉरेन बफेट का लगभग राइट हैंड आप उन्हें कह सकते हैं। ये एक इंसिडेंट से आपको पता चलेगा। तो एक बार हुआ ये कि दोनों भी ऐसे चेयर पे सामने सामने बैठे थे, Charlie Munger और वॉरेन बफेट। जब मिस्टर बफेट को लगा कि एक कंपनी है, वो एनालिसिस कर रहे थे और उन्हें लगा कि ये कंपनी बड़ी ज़बरदस्त है तो इसमें हमें इन्वेस्ट करना चाहिए। लेकिन जो भी है, अगर आप वॉरेन बफेट को सुनते हैं और इन्वेस्टमेंट डिसीजन ये वर्ड सुनते हैं तो हमेशा उनके जुबान से निकलेगा वी। वो आई नहीं कहते, वी कहते। वी मतलब Charlie Munger और वॉरेन बफेट दोनों मिलकर डिसीजन लेते हैं। और फिर एक दिन जब ये ऐसे बैठे थे तो वॉरेन बफेट ने बोल दिया कि चार्ली, ये कंपनी काफ़ी अच्छी है, शायद हमें इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए। तो कुछ उन्हें सुनाई नहीं दिया। उसके बाद फिर से उन्होंने पूछा कि चार्ली, मैं कह रहा था कि ये कंपनी काफ़ी अच्छी है, शायद हमें इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए। तो सामने से फिर भी कुछ आवाज़ नहीं आई। तो तीसरी बार वॉरेन ने पूछा कि चार्ली, मैं तुमसे यही पूछ रहा था कि कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहिए नहीं करना चाहिए। And Charlie was like, I am doing this for the third time, मैं तीसरी बार ऐसे कर रहा हूँ, ऐसा उनका जवाब था। ह्यूमर से भरी हुई पर्सनैलिटी है। ये कुछ आपको आगे की एक दो क्लिप में आने वाली जर्नी में आपको बता दूंगा तो आपको पता चलेगा कि किस तरह की ये पर्सनैलिटी है। बट ये जो इन्वेस्टर है ये बाकी सक्सेसफुल इन्वेस्टर से बहुत अलग है और उन्हें अलग बनाता है इनके mental models, और उसके बारे में भी हम डिटेल में आज बात करने वाले हैं। देखिए, मैं दो हज़ार पंद्रह की बात है, मुंबई में जो एम बी ए करने निकला था मैं, तो उस टाइम अच्छा खासा टाइम मिलता था, तो मैं काफ़ी सारे जो इवेंट्स रहते थे इन्वेस्टमेंट रिलेटेड वो अटेंड करता था। और ऐसे एक इवेंट इक्यानवे स्प्रिंग बोर्ड करके एक कोवर्किंग स्पेस था, मुझे पता नहीं अभी है नहीं है, तुर्भे में, नवी मुंबई के। और वहाँ पर जो स्पीकर बुलाए गए थे वो थे विशाल खंडेलवाल, जो कि सफल निवेशक नाम की एक बहुत ही बेहतरीन इन्वेस्टमेंट वेबसाइट चलाते हैं। एक बार आपको टाइम मिले तो ज़रूर चेक कीजिए, काफ़ी बेहतरीन उनका काम है इन्वेस्टमेंट की फील्ड में। और फिर उन्होंने वहाँ पर हमें काफ़ी लंबा सेशन था और उस टाइम उन्होंने Charlie Munger के हमें थर्टीन mental models बताए। अब Charlie Munger के बारे में एज एन इन्वेस्टर थोड़ा बहुत हमें पता था, लेकिन वो नहीं पता था कि किस तरह से वो सोचते हैं, किस तरह से वो बाकी चीज़ें करते हैं। तो वहाँ पर काफ़ी इंसाइट्स मिली। बाद में आगे चलकर उनकी जो किताब है the poor Charlie's Almanack, वो मैंने पढ़ी और उसके बाद तो मतलब जो दिमाग की नसें हैं वो खुल गई, लगभग ऐसा ही कुछ एक्सपीरियंस था। और अभी रिसेंटली फर्स्ट जनवरी टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री को Charlie Munger का नाइन्टी नाइन्थ बर्थडे था और सेंचुरियन में उन्होंने एंटर कर लिया है। तो मैंने सोचा कि क्यों ना उनकी जो इन्वेस्टमेंट फिलोसॉफी है वो आपके साथ शेयर की जाए।
नमस्कार, मैं प्रसाद आपका आज के इस वीडियो में स्वागत करता हूँ। देखिए, Charlie Munger बिलियनियर है और उन्हें देखकर फिर कई सारे लोगों को यही लगता है कि इनकी कहानी तो बड़ी सॉर्टेड होगी, कि मस्त पैकी अपना बिजनेस शुरू किया होगा, पैसा कमाया होगा और बन गए। लेकिन वो कहते हैं ना कि ऊंचाइयों पर देखकर हैरान है बहुत लोग, मेरे पैरों के छाले किसी ने नहीं देखे। और कुछ इसी तरह की कहानी Charlie Munger की है। जब ये अट्ठाईस साल के थे, अट्ठाईस उनतीस साल के, तब इनका डिवोर्स हो गया और डिवोर्स में इनका सब कुछ चला गया, इनका घर भी चला गया। तो ऐसे में ज़िंदगी में शुरुआती पड़ाव में वो काफ़ी ब्रोक हो गए थे। फिर भी वो उठकर संभले। तो अगले साल उनका जो बेटा था टेडी, उसे ब्लड कैंसर हो गया। एक साल बाद उसकी डेथ हुई। उससे तो और वो टूट गए और उससे फिर खड़े नहीं रहते तो उनका जो पहला बिजनेस है, जो कि वो ट्रांसफार्मर की मैन्युफैक्चरिंग का था, वो भी फेल हो गया। तो इसी तरह की चीज़ें अगर किसी के साथ होती तो ज़्यादातर टाइम प्रोबेबिलिटी यही है कि वो पर्सन किसी ना चीज़ का एडिक्टेड हो जाएगा। लेकिन Charlie Munger वो नहीं थे। बस इस सारे स्ट्रगल में एक चीज़ उनको समझ में आ गई थी कि ज़िंदगी के सारे प्रॉब्लम्स आप वेल्थ से सॉल्व नहीं कर सकते, लेकिन अच्छे खासे अच्छे खासे प्रॉब्लम्स आप वेल्थ की मदद से सॉल्व कर सकते हैं। और फिर उसी रूट पर वो चले गए। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं कि हमारे दोनों भी कोर्सेज पर फिलहाल बहुत ही अमेजिंग न्यू ईयर ऑफर चल रही है और उन दोनों कोर्सेज का हमने कॉम्बो बनाया है जिस पर तो और भी ज़बरदस्त ऑफर चल रही है। इस ऑफर के बस आखिरी दो दिन बचे हैं, तो इस ऑफर को ज़रूर मिस ना करें। लिंक नीचे दी गई है। हमारे the complete course on Indian stock market में हमने लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग को बहुत डिटेल में समझाया है और इतनी आसान भाषा में समझाया है कि एक सेवन एट स्टैंडर्ड का बच्चा भी समझ जाए। वही एक कोर्स हमने ऑप्शंस पर बनाया है जहां पर हमारा फोकस है कि सबको ऑप्शंस के बारे में बताना और उनके जो एप्लीकेशंस है जैसे कि हेजिंग करना और जो ट्रेजरी डिपार्टमेंट से कंपनीज के वो उसे किस तरह से इस्तेमाल करते हैं, रिस्क मैनेजमेंट कैसे करना है, उस हिसाब से हमने ऑप्शंस को बहुत डिटेल में समझाया है। तो जाते जाते हमारे कोर्सेज के डिस्काउंट को ज़रूर चेकआउट कीजिए और इन ऑफर को ज़रूर मिस ना करें। अपने ट्रांसफार्मर बिजनेस के फेल्योर के बाद उन्होंने रियल एस्टेट में एंट्री की और यहाँ पर उनका पहला सक्सेस हिट हुआ और यहाँ पर वो मिलीनियर बन गए। और फिर उसके बाद उन्होंने अपनी इन्वेस्टमेंट फर्म शुरू की। अपनी इन्वेस्टमेंट फर्म में लगभग nineteen sixty two sixty three से नाइनटीन सेवेंटी फाइव तक उन्होंने अपनी फर्म चलाई बारह तेरह साल, और उसमें उन्होंने लगभग नाइनटीन परसेंट का कंपाउंडेड सालाना रिटर्न दिया है। अब नाइनटीन अच्छा लगता है, लेकिन आपको ये और अच्छा तब लगेगा जब इसी दौरान में डाउ जोन्स, जो कि यू एस Stock market का एक इंडेक्स है, उसने फाइव पॉइंट वन या फाइव पॉइंट टू परसेंट के करीब का रिटर्न दिया था। लेकिन फिर अचानक सेवेंटी थ्री सेवेंटी फोर में उन्हें काफ़ी नेगेटिव रिटर्न्स मिले, जिसके बाद उन्हें अपना ये फॉर्म बंद करना पड़ा। और उसके बाद एक दिन ऐसे ही डिनर पर उनकी मुलाकात हो गई वॉरेन बफेट से। वो मुलाकात शायद पहले भी हो सकते थे because Warren Buffett के जो ग्रैंडफादर है उनका एक ग्रोसरी शॉप था जहाँ पर वॉरेन बफेट भी काम किया करते थे और Charlie Munger भी काम किया करते थे। लेकिन वही है कि दोनों का जो वक्त था काम करने का वो अलग था, जो ईयर्स से काम करने के जो साल था वो अलग था। फिर जब ये डिनर पर मिले तो वॉरेन बफेट को बंदा काफ़ी सही लगा, तो उन्होंने सोचा कि क्यों ना इन्हें बर्कशायर हैथवे में बुलाया जाए।
और फिर नाइनटीन सेवेंटी एट के करीब Charlie Munger को वॉरेन बफेट ने बर्कशायर हैथवे का वाइस चेयरमैन बना दिया। और वहाँ से जो कहानी पलटी उसके बाद फिर देखने का काम ही नहीं है। तब से लेकर अब तक अगर हम बर्कशायर हैथवे के रिटर्न्स देखें तो कंपाउंडेड सालाना लगभग नाइनटीन ट्वेंटी परसेंट का रिटर्न उन्होंने दिया है, जबकि इसी टाइम पीरियड में यू एस के जो इंडाइसेस हैं उनके रिटर्न दस साढ़े दस परसेंट के करीब है। तो Charlie Munger की कहानी में अप्स एंड डाउन्स तो बहुत है, लेकिन इनका जो सेंस ऑफ ह्यूमर है वो बड़ा ज़बरदस्त है। इनको Warren Buffett sharpest thirty second mind ऐसे ही नहीं कहते, वो आपको इन क्लिप्स से थोड़ा अंदाज़ा आ जाएगा कि क्यों उन्हें ऐसे कहा जाता है।
Being put on the comp committee of American corporations, as I've said, they're not, they're looking for Chihuahuas and, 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 and not Great Danes or Dobermans. And, uh, yeah. And I hope I'm not insulting any of my friends that are on comp committees. <laughs>
You're insulting the dogs.
No. <laughs>
So, no, I'm, I'm optimistic about life. If I can be optimistic when I'm nearly dead, surely the rest of you can handle a little inflation. <laughs>
अब बात करते हैं Charlie Munger के mental models के बारे में कि कैसे उन mental models ने उन्हें सक्सेसफुल बनाया और वो काबिलियत रखते हैं कि आपको भी सक्सेसफुल बनाए। तो सिंपली बात करूँ तो जो Charlie Munger है वो एक लर्निंग मशीन है, उसके बारे में मैं आगे बात करूँगा। तो उनका ये कहना है कि अगर आप गैम्बलिंग करते हो, फिर आप Stock market में करो या फिर यहाँ से बाहर करो, आप देखते हो कि बहुत सारे लोग एडिक्टेड हो जाते हैं। तो देखिए, जब भी आप गैम्बलिंग करते हो तो आपका ब्रेन आपको एक रिवॉर्ड देता है जो कि केमिकल फॉर्मेट में होता है और उसका नाम क्या है, डोपामिन। अब ये जो डोपामिन है, जब आप अच्छी चीज़ें करते हो तो कई बार रिलीज नहीं होता है। देखिए, अब जो गैम्बलिंग है वो आपके लिए तो लॉस मेकिंग एक्टिविटी है, लेकिन फिर भी आप उसे बार बार करेंगे because ये जो जितना डोपामिन रिलीज होगा उतना आपको लगेगा ये तो मज़ा आ रहा है, आप फिर से वो चीज़ करेंगे। इसलिए कई बार जो एडिक्टेड लोग होते हैं, चाहे वो गैम्बलिंग की तरफ हो या फिर किसी और चीज़ की तरफ हो, उन्हें रोकना बड़ा मुश्किल है because जब वो एक्टिविटी करते हैं जिसके प्रति वो एडिक्टेड हैं तब डोपामिन रिलीज होता है, तो उन्हें एक प्लेजर मिलता है जो कि सीधा ब्रेन से मिलता है। तो इसलिए मिस्टर Charlie Munger कहते हैं कि आपको अपने माइंड पर काम करना पड़ेगा, यहाँ पर कुछ मॉडल्स बनाने पड़ेंगे ताकि आप अपने माइंड को डिसिप्लिन सिखा सको। जैसे कि जब ये केमिकल ऐसे चीज़ों से निकलता है जो आपके लिए शायद फ़ायदे की नहीं है, तो आपको ये मेक श्योर करना पड़ेगा कि ये केमिकल तब रिलीज़ हो जब चीज़ें आपके फ़ायदे की हो। जैसे कोई कहते हैं कि इन्वेस्टिंग एक बोरिंग स्टफ है, ज़्यादातर लोग इन्वेस्टिंग नहीं करते because वो बोरिंग लगता है उन्हें, बट अल्टीमेटली बहुत सारा पैसा भी इसी में बनता है, बट क्योंकि उन्हें वो सीखना ही नहीं है because उसमें मज़ा ही नहीं आ रहा है, क्योंकि वो एक बहुत स्लो और बोरिंग प्रोसेस है, तो डोपामिन रिलीज ही नहीं हो रहा है। और इसीलिए आपको अपने ब्रेन को इस तरह से ट्रेन करना है कि जब भी आप कुछ लर्न करो तो आपको ये फील होना चाहिए कि I have done something really really great, और वो डोपामिन रिलीज हो जाए। उसके लिए शायद आप अपने आप को कुछ रिवॉर्ड्स दे सकते हैं जिससे आपको वो चीज़ सीखने के बाद तुरंत एक सेटिस्फेक्शन मिले, एक प्लेजर मिले। और फिर जब आप इस तरह की चीज़ें लॉन्ग पीरियड में करेंगे, आप एक लर्निंग मशीन बन जाएंगे, जैसे कि Charlie Munger खुद है। उनका सिंपल सा यही कहना है कि अगर आपको बहुत सक्सेसफुल बनना है तो आपको इंटेलिजेंट पर्सन को बीट भी नहीं करना है, और आपको सबसे ज़्यादा इंटेलिजेंट बनने की ज़रूरत नहीं है, आपको बस हर दिन कुछ ना कुछ सीखना है। अगर Charlie Munger की बात करें इस पर्सपेक्टिव में कि वो कहाँ से सीखते हैं, तो वो जनरली बुक्स प्रेफर करते हैं। उन्होंने हंड्रेड्स ऑफ ऑटोबायोग्राफीज पढ़ी है, अलग अलग सब्जेक्ट का नॉलेज भी लिया है। आपने देखा होगा इसी क्लिप में कहते हैं वो कि एक सर्जन को बस सर्जन की जो नॉलेज है उसके लिए ही जाना जाता है, बट उनका अलग है। वो मानते हैं कि मुझे अलग अलग चीज़ों का नॉलेज होना ज़रूरी है और उसका रीजनिंग भी वो बताते हैं कि मैं अगर फिजिक्स के बारे में सीखता हूँ, साइकोलॉजी के बारे में सीखता हूँ, तो वो चीज़ें मुझे इन्वेस्टिंग और बिजनेस में भी काम आती हैं। कैसे? तो वो कहते हैं कि जब कोई बिजनेस किसी चीज़ की प्राइस बढ़ा देता है तो उस टाइम होता क्या है कि इकोनॉमी का रूल आपको कहता है कि शायद यहाँ पर जो सप्लाई एंड डिमांड का रूल है वो ब्रेक हो जाए, because आपने प्राइस बढ़ा दी है। वहीं पर जो साइकोलॉजी का रूल है वो उन्हें ये बताता है कि कई बार जो बिजनेसेस है वो सिर्फ प्रॉफिट मार्जिन के लिए नहीं बल्कि एक साइकोलॉजिकल फैक्ट की वजह से प्राइसेस बढ़ाते हैं, because कई सारे लोग ये परस्यू करते हैं कि अगर प्राइस बहुत कम है तो प्रोडक्ट काम का नहीं है, प्राइस ज़्यादा है तो प्रोडक्ट अच्छा है। हालांकि ये सोच हर बार सही नहीं होगी, लेकिन अगर आपको साइकोलॉजी का नॉलेज नहीं है, सिर्फ बिजनेस और बिजनेस का नॉलेज है, तो कहीं ना कहीं आपकी ग्रोथ रुक जाएगी, कहीं ना कहीं आप वो you know mix thinking जो है वो इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। और इसलिए वो कहते हैं कि you know one should read as much as possible, जितना आपसे पॉसिबल उतना पढ़िए, उतना नई नई चीज़ें सीखिए और एक लर्निंग मशीन बन जाइए, फिर आपको कोई नहीं बीट कर पाएगा। और फिर जब इस नॉलेज की कंपाउंडिंग होती चली जाएगी तो उसके बाद आपको बीट करना इम्पॉसिबल हो जाएगा। और ये बहुत ही सिंपल रूल है। अगर आपको इसी तरह के और mental models पढ़ने हैं तो लिंक मैं नीचे दे देता हूँ, आप ज़रूर चेकआउट कीजिए, आपको काफ़ी कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें ज़रूर सीखने मिलेगी। और मिस्टर मंगर से दूसरा इंपॉर्टेंट लेसन हमें ये मिलता है कि ज़िंदगी में उतार चढ़ाव आते रहते हैं। You know बिना फेलियर को कोई सक्सेसफुल नहीं होता है, बिना मिस्टेक का कोई आगे नहीं बढ़ता, और ये सारी चीज़ें आपको समझनी पड़ेगी। तो मिस्टर मंगर की तरह ही हंसते रहिए, खेलते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। और मेरी तो तमन्ना है कि एक बार उनसे ज़रूर जाके मिलूँ। तो अभी जो नेक्स्ट शेयर होल्डिंग मीटिंग है उसके लिए मैं कोशिश कर रहा हूँ, सारे एफर्ट्स लगा रहा हूँ कि वहाँ तक मैं पहुँचूँ, एटलीस्ट उनको सुन लूँ फेस टू फेस, बस यही तमन्ना है। और और वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर भी क्लिक कीजिए ताकि हर एक इंपॉर्टेंट वीडियोस के नोटिफिकेशंस आप तक पहुँचे। बहुत सारे लोग कहते हैं कि नोटिफिकेशन नहीं आते, बेल आइकन ज़रूर दबाएं, उससे आ जाएंगे। Thank you so much for watching this video.